आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
निम्न में से कौन रेडियोएक्टिव पदार्थ प्राकृतिक रूप से नहीं पाए जाते हैं? पहला ट्राइट्रियम, दूसरा ड्यूटेरियम, तीसरा यूरेनियम, चौथा प्लूटोनियम। ए ऑप्शन में दिया है पहला और दूसरा, बी दूसरा और तीसरा, सी पहला और चौथा और डी पहला और तीसरा। तो यहाँ पर पहले हम समझ लेते हैं कि रेडियो एक्टिव पदार्थ क्या होता है, ठीक है। तो रेडियो एक्टिव पदार्थ क्या होता है, जैसे ये मान लो ये रेडियो एक्टिव पदार्थ है, तो ये रेडियो एक्टिव पदार्थ क्या होता है, ऐसा पदार्थ जिससे कि समय समय पर क्या है, अदृश्य विकिरणें निकलते रहती है। जैसे ये अल्फा रेस निकल गई, ठीक है, कुछ समय बाद फिर यहाँ से बीटा रेस निकल गई, फिर कुछ समय बाद गामा रेस निकल गई, और भी अलग अलग प्रकार के अदृश्य किरणें एक समय समय पर निकलते रहती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये नाभिक क्षय हो रहा है, ठीक है। अल्फा रेस निकल रही है, इसका मतलब क्या है, अल्फा रे क्या होता है, हीलियम नाभिक प्लस टू आवेश वाला, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा है, एक नाभिक क्षय हो रहा है ना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, तो रेडियो एक्टिव पदार्थ ऐसा पदार्थ होता है जिससे समय समय पर क्या होता है, नाभिक क्षय होते रहते हैं और नए नाभिकों का निर्माण होते रहता है, है ना। तो इसको बोलते हैं रेडियो एक्टिव पदार्थ। अब यहाँ पर बोला गया है कि प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाती, इसका मतलब ये बोला जा रहा है, देखिए कुछ जो रेडियो एक्टिव पदार्थ होते हैं ना, प्रकृति में पहले से मौजूद है, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले पदार्थ जैसे, है ना। जैसे ये हमारा यूरेनियम और ड्यूटेरियम है, ठीक है, यूरेनियम, ठीक है, यूरेनियम और ड्यूटोरियम, ठीक है, ये जो दोनों क्या होते हैं, नेचुरली हमको प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है, प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं, प्राकृतिक रूप से उपलब्ध हैं ये, ठीक है। जैसे यूरेनियम जो बिहार का जो जादूगोड़ा की खदानें हैं वहां से यूरेनियम मिलता है, ठीक है। तो ये ड्यूटेरियम भी इसी तरीके से प्राकृतिक रूप से हमको प्राप्त होता है। और अगर यहाँ पर देखें, ये जो टाइट्रियम और प्लूटेनियम है, है ना, टाइट्रियम और प्लूटेनियम, टाइट्रियम प्लूटोनियम, ये जो रेडियोएक्टिव पदार्थ है ना, ये क्या है, मानव निर्मित है, ये आर्टिफिशियल होता है, इसको मानव द्वारा निर्मित करके हम इससे बनाते हैं, ठीक है। ये प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाता। तो हमारा यहाँ पर प्रश्न में यही पूछा जा रहा है कि प्राकृतिक रूप से नहीं पाए जाते हैं ऐसे रेडियोएक्टिव पदार्थ कौन से हैं। तो प्राकृतिक रूप से कौन कौन से नहीं पाया जाता है, ये टाइट्रियम और ये प्लूटोनियम। तो हमारा पहला और चौथा ये जो है सही होगा, तो हमारा ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट हो रहा है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।